21 जून 2020 को Surya Grahan लगने वाला है और इस Surya Grahan को लेकर तमाम तरह की बातें की जा रही है। हाल ही में एक और तर्क सामने आया है जिसमें ये कहा जा रहा है कि Surya Grahan का कोरोना से कनेक्शन है। चेन्नई के एक वैज्ञानिक ने ऐसा दावा किया है कि 21 जून को लगने वाले Surya Grahan के साथ ही कोरोना वायरस भी खत्म हो जाएगा। चेन्नई के nuclear and earth scientist K L Sundar Krishna ने कहा कि 26 दिसंबर को लगे Surya Grahan को बाद उत्सर्जित विखंडन ऊर्जा यानी कि फिशन एनर्जी के कारण पहले न्यूट्रॉन के कण के संपर्क में आने के बाद कोरोना वायरस का कहर टूटा है। उनकी माने तो दिसंबर से कोरोना वायरस जीवन को नष्ट करने के लिए आया है और उनके अनुसार आखिरी Surya Grahan होने के बाद सौरमंडल में ग्रहों की स्थिति में बदलाव हुआ है, ये उसी का नतीजा है। इसी बदलाव के कारण धरती पर उचित माहौल बना और वायरस प्रवेश कर गया। न्यूक्लियर फॉर्म की ये प्रक्रिया बाहरी मटेरियल के कारण शुरू हुई, जो ऊपरी वायुमंडल में एक परमाणु नाभिक हो सकता है। वैज्ञानिकों ने आशंका जताई है कि ये प्रोसेस सबसे पहले चीन में शुरू हुई होगी, इसलिए वायरस सबसे पहले वहां नजर आया। हालांकि इसकी उनके पास कोई पुख्ता सबूत नहीं है, लेकिन वैज्ञानिक का दावा है कि 21 जून 2020 को आने वाला Surya Grahan के साथ ही कोरोना वायरस भी खत्म हो सकता है और इसके बाद आने वाले सूर्य की तेज किरणों से वायरस निष्क्रिय हो सकता है और कोरोना वायरस खत्म हो सकता है। उन्होंने ये भी कहा कि सूर्य की किरणें और Surya Grahan इस वायरस का प्राकृतिक इलाज है। अब चेन्नई के वैज्ञानिक की थ्योरी कितनी सच है ये तो नहीं कहा जा सकता, क्योंकि इसका उनके पास कोई पुख्ता सबूत नहीं है। अब आने वाला Surya Grahan कोरोना वायरस को खत्म करता है या नहीं, ये तो Surya Grahan खत्म होने के बाद ही सामने आएगा।
Subscribe our channel and press the bell icon for more updates.